का जोड़ मीरब जीशान की तरफ से आपको बहुत बहुत खुश आमदीद। नाज़रीन, हम दो दिन से जिस मुतालिक बहुत परेशान थे वो मसला फाइनली हल हो चुका है, यानी mohammad amir जो हैं वो डबलिन की तरफ रवाना हो चुके हैं और कुछ ही देर में शायद वहाँ पहुँच भी जाएंगे और मैच जो है उसमें शिरकत करेंगे। यकीनन आयरलैंड और Pakistan का जो मैच होगा उसमें अब Pakistan की टीम में खसूसी तौर पर एक अच्छी खासी जान तो आ जाएगी, जिसके बाद जो है वो Pakistan अपना लोहा मनवा सकता है, तमाम सीरीज़ जीत सकता है। हम बहुत पुरउम्मीद हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन बात करेंगे, श्रीलंका का स्क्वाड अनाउंस हो गया था कल और आज हम उसके मुतालिक बात करेंगे। एक उनके प्लेयर हैं जो बहुत ख़तरनाक हैं, हमेशा से Pakistan के ख़िलाफ़ उन्होंने तकरीबन पाँच मैचेस में चौदह के करीब विकेट्स भी ली हैं। तो Pakistan श्रीलंका का मुकाबला कैसे करेगा? गो के Pakistan श्रीलंका के ख़िलाफ़ दस बार तकरीबन हारा है और शायद श्रीलंका जो है वो Pakistan से तेरह बार हारा है, कुछ इस किस्म के उनके स्टैट्स हैं। लेकिन देखना यह है कि क्या इस बार Pakistan जो है वो अपनी इस टीम के साथ टी ट्वेंटी में श्रीलंका जैसी टीम को हरा सकता है या नहीं। तो नाज़रीन बढ़ते हैं अपने पैनलिस्ट की तरफ। नाज़रीन वन एंड ओनली आप सबकी जान, क्रिकेट की शान, हाफिज़ इमरान, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम मीरा, बहुत शुक्रिया आपका। <clears throat>
हाफिज़ साहब, सबसे पहले बात करना चाहूँगी श्रीलंका के ऊपर, क्योंकि एक आप कह लें कि जिस तरह इंडिया Pakistan का मैच होता है उस तरह कहीं ना कहीं श्रीलंका की तरफ भी नज़रें होती हैं, क्योंकि Pakistan और श्रीलंका का मैच देखा जाता है, इंटरेस्ट होता है। तो आपसे जानना चाहूँगी हाफिज़ साहब कि क्या लगता है कि स्क्वाड जो है वो ये जो इनका आया है वो Pakistan से मुकाबला कर पाएगा? मैं चाहूँगी आप स्क्वाड अनाउंस करें।
देखिए, बात यह है कि मीरब, इसमें तो कोई शक नहीं है, Pakistan की टीम अगर बेहतर फॉर्म में आते हैं प्लेयर्स Pakistan के, अगर अपनी पोटेंशियल पर खेल पाते हैं तो Pakistan परफॉर्म तो कर सकता है। श्रीलंका ही नहीं, दुनिया की तमाम टीमों के ख़िलाफ़ Pakistan अच्छी क्रिकेट खेल सकता है। इसका इन्हिसार ये होगा कि आप अगस्त 2023 से पहले के क्रिकेट खेलते हैं या उसके बाद के क्रिकेट, आज 24 में जब आप क्रिकेट खेल रहे होंगे उससे कुछ फ़र्क लेकर क्रिकेट खेलते हैं। तो Pakistan की जो खिलाड़ी हैं <clears throat> अगर आप इन सब को देखें तो ये दुनिया भर में लीग क्रिकेट भी खेलते हैं, फिर दुनिया भर में international क्रिकेट भी मुख्तलिफ फॉर्मेट्स में खेल चुके हैं और अपनी सलाहियतों का इजहार तो भरपूर तरीके से कर चुके हैं।
हम्म
तो सिर्फ श्रीलंका ही नहीं, दुनिया की किसी भी टीम के ख़िलाफ़ Pakistan अच्छी क्रिकेट खेल सकता है, अच्छे नताइज दे सकता है।
बेशक
इन्हिसार उसका ये होगा कि Pakistan कैसे आगाज़ करता है। इमाद भी वापस आए हैं, आमिर भी वापस आ गए हैं, उस्मान ख़ान को भी शामिल किया है इन्होंने, ठीक है।
शामिल किया है, बिल्कुल ऐसे ही है।
फिर अब रिजवान, बाबर, शाहीन, हारिस की भी वापसी हो गई है, अनफिट थे वो वापस आ गए, इंजर्ड थे। तो अब ये अगर परफॉर्म करते हैं, यूटिलाइजेशन प्लेयर्स की अच्छी होती है और Pakistan मतलब इन्हीं खिलाड़ियों से है। शाहीन अफरीदी का पहला ओवर असल में ना सबसे ज़्यादा, दो ओवर जो है ना उनके, वो बड़े अहम होंगे।
हाँ,
सुनने में ये आता रहा है माजी में भी जो क्रिकेट के फ़ैसले करते रहे हैं लोग। माजी में भी आ, इनके जो ताल्लुकात रहे हैं Pakistan टीम के खिलाड़ियों के नए बॉल के हवाले से कोई बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं रहे हैं, क्योंकि जितने भी आपके पास ज़्यादा तेज़ अच्छे गेंदबाज हैं वो नया गेंद करने वाले हैं।
हम्म
मतलब आप इमाद वसीम को देख लें, शाहीन आफरीदी को देख लें, नसीम शाह को देख लें, ताकि आमिर को भी देख लें।
हम्म
आ, तो जो लोग माजी करीब में Pakistan टीम का हिस्सा रहे हैं उनमें ये इख्तलाफ ज़रूर रहा है, हर कोई नया गेंद करना चाहता है, क्योंकि शाहीन को देखें तो वो भी पहले ओवर में ज़्यादा मौसर साबित होते हैं, उन्होंने Pakistan के लिए विकटें ले रखी हैं। इमाद वसीम की अगर बेहतर इस्तेमाल है तो वो भी पहले ओवर में ही है, नए बॉल के साथ है।
बिल्कुल ऐसे ही है,
आ, नसीम शाह भी हैं। तो देखना यह है कि क्या इनको इस मरतबा टीम मैनेजमेंट किस तरीके से इस्तेमाल करती है। आ, अगर खिलाड़ी इस पर रजामंद होते हैं, वैसे तो आप ओपनिंग पेयर को देख लें ना, वहाँ पर भी बाबर और रिजवान कंफर्टेबल तो नहीं होते अगर उन, उनका नंबर छोड़ा जाए तो बॉलर कैसे कंफर्टेबल होगा कि वो अपनी मर्ज़ी का जो एरिया है बॉल का, जो उसकी स्ट्रेंथ है, उसको छोड़ दे।
बिल्कुल सही। हाँ,
तो सुनने में ये रहा है कि माजी में भी नए गेंद के हवाले से Pakistan के जो फास्ट बॉलर्स हैं या स्पिनर्स हैं उनमें एक ये मसला ज़रूर रहा है कि हर कोई नया गेंद करना चाहता था। अब इस वर्ल्ड कप में कहाँ पर टीम मैनेजमेंट उनको इस्तेमाल करती है, उनकी सलाहियतों से इस्तिफ़ादा करती है, ये देखने वाली चीज़ है। उसके ऊपर बड़ा इन्हिसार होगा और शाहीन के ओवर्स बहुत इंपॉर्टेंट होंगे Pakistan के लिए। भले Pakistan टोटल ऑन बोर्ड कर रहा है, भले Pakistan जो है वो अपना जो रन ऑन बोर्ड लगा के उसको दिफा करने के लिए जा रहा है, दोनों सूरतों में शाहीन आफरीदी बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर होंगे।
हम्म
अगर वो आउट करेंगे तो Pakistan 170 80 तक भी Pakistan का मार्जिन होगा कि Pakistan डिफेंस डिफेंड कर लेगा, उसको दफा कर लेगा।
Pakistan जीतेगा, बिल्कुल ऐसे ही।
अगर रन नहीं, अगर शाहीन को विकटें नहीं मिलती हैं तो फिर Pakistan के लिए मुश्किल होगा कि वो 170-80 का दिफा करे या इवन 200 या 220 का भी दिफा कर ले, तो बहुत मुश्किल होगा।
हाँ,
बाकी आमिर आमिर वगैरह भी, आमिर भी है, इमाद भी हैं, शाहीन भी हैं, लेकिन जो इम्पैक्ट पड़ेगा ना पहले दो तीन ओवर्स में दो तीन विकटों का, वो मैच का कहीं ना कहीं नक्शा बदलेगा और कहीं ना कहीं Pakistan को बाउंस बैक का मौका मिलेगा।
अच्छा एक, हाँ। हम्म
क्योंकि Pakistan की बैटिंग का एक मसला ये है कि ये रहते हैं 170-80 के दरमियान में। हो सकता है एडिलेड से एक ड्रॉप इन पिचेज़ हैं वहाँ पर यूएसए में, कैसा बिहेव करती हैं, स्पिन स्पिनर्स को मदद मिलती हैं, लो एंड स्लो वेस्ट इंडीज़ में होती हैं, कितने रन अलाउ करता है पिच, तो सारी चीज़ें उनमें भी आपको अगर 170-80 का पिच भी होगा ना तो उसमें भी आपको बड़े शॉट्स की ज़रूरत रहनी है।
हम्म
बहरहाल इस पर आगे चल के बात करेंगे। जो आपने श्रीलंका के स्क्वाड की बात की है, आपने उसमें काफ़ी खिलाड़ी हैं ऐसे जो किसी भी टीम के लिए मुश्किलात पैदा कर सकते हैं।
जी, खतरनाक साबित हो सकते हैं, बिल्कुल ऐसे ही है।
हासारंगा का चूँकि आपने जिक्र किया, इसलिए हासारंगा कुछ इंपॉर्टेंट मैचेस में Pakistan से मैचेस जीत कर ले गए थे और उसमें 2021 का मेरा ख्याल है जो एशिया कप या वर्ल्ड कप का, नहीं मेरा ख्याल है एशिया कप का फाइनल, वर्ल्ड कप का फाइनल या सेमीफाइनल,
हाँ, अच्छा 2007 का भी बड़ा इंटरेस्टिंग मैच था श्रीलंका और Pakistan के दरमियान,
एक ही उसमें हसारंगा नहीं होंगे ना उस वक्त।
उसमें हसरंगा नहीं थे लेकिन <laughs> मैच इंटरेस्टिंग था।
<laughs> काफ़ी मैचेस Pakistan और श्रीलंका के माबैन, 2009 का वर्ल्ड कप का जो फाइनल था वो भी Pakistan और श्रीलंका के माबैन हुआ था।
श्रीलंका के इंटरेस्टिंग रहे हैं। हाँ।
इसमें हसरंगा हैं जी, उसके साथ असलंका हैं, कुशाल मेंडिस हैं, ठीक है, निसांका भी हैं, ठीक है, कमिंडो मेंडिस भी हैं, सम सदीरा विक्रमा, समरा विक्रमा भी हैं, एंजलो मैथ्यूज़ हैं, दसुन शनाका भी इस टीम का हिस्सा हैं, धनंजय डिसिल्वा, महेशा तिक्शाना, ठीक है जी, वेल्लागे, उसके बाद चमीरा भी हैं, ठीक है, पतिराना भी हैं, पतिराना भी बिल्कुल बड़ा इनको, ठीक है जी।
बिल्कुल ऐसे ही है। हम्म। हम्म। पतिराना भी बहुत ज़बरदस्त प्लेयर है एग्जैक्टली।
उसके बाद नुमान तुशारा हैं और दिलशन मधुशांका हैं। तो टीम इनकी अच्छी है, ये इसमें आपको हाँ इनके इनके पास कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस भी नज़र आता है, फिर इस फॉर्मेट के स्पेशलिस्ट भी नज़र आते हैं, नौजवान भी इस टीम का हिस्सा हैं, तो किसी भी टीम के लिए मुश्किलात पैदा कर सकते हैं।
मधुशांका भी मुश्किल टारगेट। हम्म।
Pakistan का जो ज़िक्र है, जैसे आपने शुरू में कहा है कि Pakistan के जो मैचेस हैं, Pakistan की जो कॉम्बिनेशन है, ये बड़ा अहम अहम रहेगा कि Pakistan आयरलैंड के ख़िलाफ़ किस टीम के साथ खेलता है, Pakistan इंग्लैंड के ख़िलाफ़, इंग्लैंड फुल स्ट्रेंथ के साथ खेलता है, वही टीम जो उनकी वर्ल्ड कप के लिए अनाउंस हुई है उसमें से कितने खिलाड़ी उस टीम को दस्तयाब होते हैं और वो उस तैयारियों को किस तरीके से देखते हैं।
हाँ।
और अगर इंग्लैंड अपनी फुल स्ट्रेंथ के साथ खेलता है Pakistan के ख़िलाफ़ तो Pakistan के लिए दो चीज़ें हो सकती हैं।
हम्म। हम्म।
एक तो अगर Pakistan अच्छी क्रिकेट खेलेगा उस फुल स्ट्रेंथ के इंग्लैंड के ख़िलाफ़ तो एक एतमाद Pakistan का बढ़ेगा और बड़े हाई कॉन्फिडेंस के साथ Pakistan वर्ल्ड कप की तरफ जा सकता है।
हम्म।
अगर इंग्लैंड के ख़िलाफ़ इंग्लैंड अपनी फुल स्ट्रेंथ के साथ नहीं खेलता है और Pakistan के नताइज कुछ भी होते हैं तो वो चीज़ें Pakistan हासिल नहीं कर पाएगा। और अगर फुल स्ट्रेंथ के ख़िलाफ़ खेल कर इंग्लैंड के Pakistan की टीम अच्छी क्रिकेट नहीं खेल पाती है तो फिर बहुत सारे शकूक व शुबहात के साथ, ख़दशात के साथ Pakistan की टीम वर्ल्ड कप का सफ़र करेगी अमेरिका की तरफ, और फिर तनकीद ज़्यादा होगी और बातें ज़्यादा सुनना पड़ेंगी खिलाड़ियों।
और वैसे भी ना आपकी एक जब हौसला भी आपका पस्त हो जाता है कहीं ना कहीं, जब आप एक खिलाड़ी होते हैं और आप मुसलसल हार का शिकार बन जाते हैं तो फिर आप जो है ना वो कहीं ना कहीं आपका हौसला भी मांद पड़ जाता है।
देखिए मेरे भी ये एक बड़ी फितरी सी चीज़ है कि अगर आप जीत रहे होते हैं मुसलसल तो आपको और ज़्यादा जीत का दिल करता है कि मैं और जीतूं, और करता जाऊं, और करता जाऊं।
हम्म। की तमन्ना होती है, बिल्कुल बिल्कुल।
और इसी तरीके से जब आप हारना शुरू करते हैं और आप बावजूद कोशिश के भी निकल नहीं रहे होते हैं उस चक्कर से जो कि हार का है, तो फिर आपके उसके ऊपर फ़र्क फ़र्क पड़ता है, उसके ऊपर फ़र्क पड़ता है।
हाँ। कॉन्फिडेंस आपका लूज हो जाता है वहीं पर, बहुत फ़र्क पड़ता है, बिल्कुल ऐसे ही है।
इसलिए हमें देखने की ये ज़रूरत है कि Pakistan की टीम, चूँकि लोगों को अच्छा नहीं लगता, लेकिन हकीकत तो यही है कि अगस्त 2023 से लेकर आज तक Pakistan ने जितनी भी क्रिकेट खेली है, Pakistan ने दुनिया हर फॉर्मेट में, ना सिर्फ टेस्ट मैच ऑस्ट्रेलिया में Pakistan ने कहीं कहीं अच्छे खेले, खेल के तीनों चारों शोबों में एक शोबा है जिसको आप कहते हैं कि हिकमत अमली जो तैयार की जाती है उसको शायद नज़रअंदाज कर दिया जाता है।
हम्म। हम्म।
इन सब शोबों में Pakistan ने बहुत बुरी क्रिकेट खेली है।
हम्म।
नताइज Pakistan के इसलिए अच्छे नहीं आए हैं कि Pakistan के टॉप क्रिकेटर्स ने जहाँ जहाँ उनकी ज़रूरत थी वहाँ वहाँ वो परफॉर्म नहीं कर पाए हैं। आप एशिया कप को देख लें, आप वर्ल्ड कप को देख लें, आप न्यूजीलैंड के पांच मैचेस जो न्यूजीलैंड में खेले, जो Pakistan ने यहाँ पर चार मैचेस खेले न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़, इन तमाम मैचेस का आप जायज़ा ले लें, इनके नंबर ऑफ मैचेस गिन लें कि कितने मैचेस Pakistan खेला।
हम्म। हम्म।
पाँच वहाँ पर खेला न्यूजीलैंड में, पाँच यहाँ पर खेला जिनमें से चार का नतीजा है एक बारिश की नज़र हो गया। चार चार और पाँच नौ मैचेस तो टी ट्वेंटी के ये हो गए।
हाँ।
इन नौ मैचेस में Pakistan कितने मैचेस जीता है? Pakistan जीता है दो मैचेस। तो सात मैचेस आपने हारे हैं अगेंस्ट न्यूजीलैंड, ठीक है, आठ हफ्तों के दरमियान।
लेकिन एक मैच में तो शाहीन ने अच्छी बॉलिंग थ्रो करती थी।
देखिए नतीजा क्या निकला है, मैच का नतीजा क्या है? मैच का नतीजा ये है कि गुज़िश्ता नौ मैचेस में से मीरा Pakistan सात मैचेस हारा है। सात मैचेस हारने के बाद आप ये नहीं कह सकते हैं कि देखें जी शान मसूद की बैटिंग तो बहुत अच्छी रही है।
हम्म।
आपका आखिर में आकर इन्हिसार होगा कि आप किस तरीके से आपके मैच शुरू हुए हैं, किस तरीके से आपके मैचेस ख़त्म हुए हैं।
हम्म। हम्म।
सात मैचेस अगर नौ में से हार जाएंगे ना तो तमाम के तमाम ही उसके ज़िम्मेदार होंगे। सिर्फ एक आध मैच में अगर कोई अच्छी परफॉर्मेंस दे देता है, इस तरह तो उसामा मीर ने भी जो Pakistan ने उसकी टी ट्वेंटी सीरीज़ का फैसला हुआ है उसमें तो उसामा मीर ने सबसे अच्छी गेंदबाजी की थी और वो आयरलैंड के ख़िलाफ़ जो टीम का ऐलान हुआ है, जो इंग्लैंड के ख़िलाफ़ हुआ है, और यही वर्ल्ड कप की भी टीम है, इनमें से भी Pakistan के ना ये जो अठारह का ऐलान है ना यही होंगे।
हाँ। सबसे अच्छी गेंदबाजी की है, बिल्कुल ऐसे ही है। हाँ। हम्म। हम्म।
उसकी वजह यह है, मुझे लगता है कि चूँकि ट्रैवलिंग रिजर्व्स भी होने हैं ना, तो पंद्रह का स्क्वाड अनाउंस का ऐलान कर देंगे और जो बाकी तीन होंगे उनको वापस नहीं भेजेंगे, उनको ट्रैवलिंग रिजर्व्स में रख लेंगे।
हम्म।
तो अट्ठारह का अट्ठारह का स्क्वाड यही है।
ऐसे ही होगा, बिल्कुल ऐसे ही होगा। हम्म।
हो सकता है हो सकता है कि कुछ एक आध तब्दीली कर लें, लेकिन गालिब इम्कान यही है कि आप तीन खिलाड़ियों को रिजर्व्स ट्रैवलिंग रिजर्व्स में जब अनाउंस करेंगे तो वो ये तीन होंगे, पंद्रह के पंद्रह जो है वो आगे से वर्ल्ड कप के लिए ऐलान हो जाएंगे, जो कि हतमी वर्ल्ड कप के पंद्रह खिलाड़ी होंगे। इसलिए मेरा ख्याल नहीं है कि कोई बहुत बड़ी तब्दीली आनी है, लेकिन आ, ये करियर, ये वर्ल्ड कप Pakistan के बहुत सारे खिलाड़ियों के करियर के लिए ना बहुत मुश्किल भी हो सकता है और बहुत सारे कई क्रिकेटर्स ऐसे हैं जो यहाँ से बहुत अपना नाम भी बना सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
दोनों सूरतों दोनों सूरतें चलेंगी अगर Pakistan अच्छी या बुरी क्रिकेट, दोनों जो नताइज हैं उनको ज़हन में रखा जाए।
हम्म।
देखें बाबर आज़म के लिए कुछ आसान नहीं होगा, बाबर आज़म के लिए कुछ आसान नहीं होगा ये वर्ल्ड कप।
बिल्कुल।
ये तीसरी मरतबा कप्तानी करने जा रहे हैं और एक महीना पहले कप्तानी मिली है।
हम्म। लेकिन बा, लेकिन बाबर आज़म जो है हाफिज़ साहब फिर भी बाकी टीम की निस्बत जो है वो अच्छा परफॉर्म करते रहे हैं। ऐसा कोई भी मैच नहीं हुआ कि जहाँ पर कोई बैट्समैन जो है वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर गया और बाबर बिल्कुल ही परफॉर्म नहीं कर पाया। इस तमाम टेन्योर में जितने टाइम में Pakistan हारता रहा है, बाबर अपनी परफॉर्मेंस फिर भी अच्छी देते रहे हैं बनिस्बत दूसरे प्लेयर्स। क्या कहेंगे इस हवाले से?
देखिए बात यह है कि अगर आपने परफॉर्मेंस की बात कर दी है और अच्छी बुरी कारकर्दगी की बात कर दी है, गुज़िश्ता दिनों आपने सुना था कि Pakistan की एक आर्टिस्ट हैं, उन्होंने उनसे एक बराह रास्त गुफ्तगू कर रही थी कहीं अपने डिजिटल पर, तो बाबर के हवाले से सवाल हुआ था। अब Pakistan की अदाकारा हैं नताशा अली, उन्होंने भी कुछ इसी किस्म की, उनसे भी कुछ सवालात हुए हैं कोई फ़िल्म के वाला, वो किसी शो में शरीक थी और उनसे पूछा गया कि Pakistan के क्रिकेटर्स को वो कौन कौन से क्रिकेटर को किस किस्म का किरदार, किस किस्म के किरदार में देख रहे हैं। तो जब उनसे पूछा गया कि वो अगर फ़र्ज़ करें कि वो एक फ़िल्म बना रही हैं तो उसमें किस खिलाड़ी को कौन सा किरदार जो वो आप देंगी, तो उन्होंने कहा कि हारिस रऊफ़ को वो हीरो के तौर पर लेंगी।
हम्म।
तो वो समझेंगे हारिस रऊफ़ तो उनकी फ़िल्म के हीरो हैं, फ़र्ज़ी फ़िल्म फ़र्ज़ी फ़िल्म है वैसे।
अच्छा, क्या बात है, क्या बात है।
और बाबर आज़म जो हैं वो नाकाम भाई की हैसियत से उस
अरे <laughs>
तो वर्ल्ड कप शुरू होने से पहले अगर वो कोई उनको नाकाम भाई कह नाकाम भाई कहना शुरू कर दें तो इसका मतलब ये है कि आप इसको जोड़ें।
फर्जी फ़िल्में बन चुकी हैं।
और मोहम्मद रिजवान को उन्होंने कहा कि वो एक विल विलन के तौर पर कास्ट करेंगे।
हम्म।
तो इसके बाद मोहम्मद रिजवान को उन्होंने कहा ये लगता है कि चेहरे से लगते हैं बड़ा विलन है एक इसके संग।
अरे क्या बात है, क्या बात।
तो चूँकि वो शो जो है वो Pakistan के साबिक कप्तान, Pakistan क्रिकेट बोर्ड के साबिक चेयरमैन रमीज़ राजा साहब करते हैं, तो रमीज़ राजा साहब ने उनको बताया नहीं रिजवान ऐसा नहीं है।
हाँ।
उन्होंने कहा चलें अगर वो नहीं है तो फिर मैं मोहम्मद इफ्तिखार को विलन के करैक्टर के लिए ले लूँगी।
हाँ, अच्छा वैसे वो ये वाकई सही बोला है।
तो वो देखें इस इस तरह से ये एक अब Pakistan के, लेकिन इसमें सबसे जो दिलचस्प है ना वो अगर मौजूदा सूरत हाल को जोड़ा जाए
सही फिट हुआ। अच्छा मैं मुझे तो हीरो वैसे शाहीन ज़्यादा लगते हैं, उनको हीरो होना चाहिए।
तो फिर दो हीरो भी तो हो सकते हैं ना, एक हीरो का भाई भी हो सकता है
नहीं नहीं नहीं, हारिस रऊफ वो वाला हीरो हो सकते हैं जो शुरू में आता है और फिर लड़की खुद ही बाद में नाराज़ हो जाती है।
और सारी फिल्म उसको मनाने में गुजर जाती है, सारी फिल्म उसको बनाने।
<laughs> हाँ एग्जैक्टली, बाद में वो खुद ही कहता है कि नहीं चलो मैं पीछे ही ठीक हूँ।
हाँ शाहीन भी अच्छे हाँ, इस लिहाज से उनको भी देखा जा सकता है।
हाँ
वैसे हैरान है हैरानी है कि उन्होंने शाहीन का नाम क्यों लिया। शाहीन वैसे इस अगर इस किरदार में उनको देखा जाए तो उनमें वो बहुत सारी ऐसी खूबियाँ, लेकिन हारिस भी कोई बुरी चॉइस नहीं है, बहुत शानदार किस्म की चॉइस है।
हाँ। तो फिट बैठते हैं। हम्म
और
अरेंज मैरिज हारिस और लव मैरिज जो है वो शाहीन।
अच्छा हाँ, तो वो किसी भी तरीके से आप उनको देख सकते हैं। ये तो ये एक, लेकिन इसमें किरदार जो है ना नाकाम भाई का, वो वो तीसरे तीसरे वर्ल्ड कप की कप्तानी के लिए जा रहे हैं।
हाँ वो बाबर का है।
इस तरीके से अगर उनको साथ में जोड़ा गया है तो भाईजान वर्ल्ड कप शुरू होने से
अच्छा लेकिन देखें नाकाम भाई मशवरे बहुत अच्छे देता है, ये मानना पड़ेगा।
आप अब बात यह है कि वो भाई खुद नाकाम है, इतनी नाकामियों के बाद वो हो सकता है कि सबको ही नाकाम करें, कोई किसी को कामयाबी वाला मशवरा नहीं। अल्लाह करे Pakistan अच्छी क्रिकेट खेले।
इंशाल्लाह जी, इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि Pakistan बहुत अच्छी क्रिकेट खेले। और इसी के साथ साथ अगर बात की जाए कि Pakistan पाक भारत के ताल्लुकात की, तो शाहिद अफरीदी साहब ने भी अपनी एक एक इंटरव्यू में बोला कि Pakistan और भारत के जो ताल्लुकात हैं वो इसी सूरत में ठीक हो सकते हैं अगर क्रिकेट की तरफ गौर किया जाए। मतलब आप सिर्फ अपने पॉलिटिकल चीज़ों को लेकर आप अपनी क्रिकेट को मत ख़राब करें, क्रिकेट की तरफ फोकस करें और क्रिकेट की तरफ से यकीनन हमारे मुल्क के जो ताल्लुकात हैं बाहमी तौर पर वो बेहतर हो सकते हैं। और इसी के साथ फिर शाहीन ने भी बोला, उन्होंने कहा कि मेरी तो ख्वाहिश है कि चैम्पियंस ट्रॉफ़ी हो, भारत उसमें ज़रूर आए। और उन्होंने दुआ भी दी बाबर आज़म को कि वो अपना तीसरा ये जो वर्ल्ड कप है अपनी कप्तानी में वो इससे फ़तहयाब हों और अपने नाम जो है वो इसकी फ़तह करें।
देखिए मेरे Pakistan को जीतना तो चाहिए। Pakistan का कोई भी शहरी ये नहीं चाहेगा कि Pakistan की टीम वर्ल्ड कप में अच्छा ना खेले।
जीतना चाहिए वैसे। हाँ
देखें इस टीम के साथ करोड़ों लोगों के जज्बात जुड़े हुए हैं और अगर ये जब हारते हैं तो लोगों को बड़ी तकलीफ़ होती है।
बिल्कुल तकलीफ़ होती है, ऐसे ही है।
और, और
अच्छा इनको मशवरे ये दिए जाते हैं, अब जैसे मैं यूनुस खान की स्टेटमेंट पढ़ी थी, मतलब देखिए उनका तजर्बा है, मैं तो कोई राइट नहीं रखती हूँ कि मैं किसी को कहूँ कि आपने ये मशवरा क्यों दिया, ठीक है हर किसी की अपनी सोच है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप ये मशवरा दे रहे हैं कि शुरू के ओवर्स में आपको ज़्यादा स्कोर करना चाहिए, आपको मिडिल ऑर्डर में ज़्यादा स्कोर करना चाहिए, आप ये क्यों नहीं कहते हैं कि विकेट्स लेने से आपने मैच जीतना है, स्कोर तो करना ही करना है ना। एक शख्स अगर अपनी विकेट नहीं बचा पाया तो वो आउट हो गया, अब वो उसकी रिप्लेसमेंट पर क्या कर सकता है कि वो खुद विकेट्स ले सकता है।
देखिए, बात यह है कि वो Pakistan के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो Pakistan ने जीता हुआ है उसकी फ़ातेह टीम के कप्तान थे। Pakistan की तरफ से टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज़्यादा रन्स बनाने वाले खिलाड़ियों में सबसे ऊपर यानी कि पहले नंबर पर हैं यूनुस खान साहब।
बिल्कुल,
उनकी बड़ी खेल की समझ बूझ है।
हाँ, हम्म,
उन्होंने ज़्यादा रन्स बनाने की बात की है। एक तो कि Pakistan को या कोई भी 160-70 रन्स वाला नहीं है, आपको 200 रन्स करना पड़ेंगे।
शुरू में, हाँ,
और जो शुरू में रन्स बनाने वाली बात है Pakistan में इस पर ख़ासी बात होती है।
एग्जैक्टली, हम्म
आ, उसी वजह से शायद Pakistan का जो ओपनिंग प्लेयर था उसको आ, मतलब हिलाया गया अपनी जगह से, साइम अयूब को शामिल किया गया।
हम्म,
साइम पंद्रह सत्रह मैचेस में परफॉर्म नहीं कर पाए हैं। तो कितने रन्स Pakistan को करने चाहिए? सोच तो यही है ना कि Pakistan को लगभग जो पहले छः ओवर्स हैं उसमें सत्तर रन्स करने चाहिए। सत्तर पैंसठ सत्तर पैंसठ सत्तर सत्तर की तरफ जाना चाहिए, सत्तर पचहत्तर।
बिल्कुल ऐसे ही है। हम्म
जब आप सत्तर पचहत्तर रन्स करते हैं तो फिर आपके पास एक ऑप्शन होता है कि बाकी मांदा आप चौदह ओवर्स में कोई और नहीं तो 130-40 रन करें ताकि आप 200 को टच करें।
हम्म,
और अगर आपको एक दो ओवर दो ओवर अच्छे मिल गए हैं तो आपको 210-15 की तरफ भी जा सकते हैं। तो ये उसकी फॉर्मेशन समझ आती है 200 तक जाने की कि अगर आप 50 करेंगे पहले छः ओवर्स में तो इसका मतलब ये है कि बाकी चौदह ओवर्स में आपको फिर गिन के बारह चौदह के जो रन रेट है उससे रन करना पड़ेंगे फिर जाके, जो कि आपको मिलेंगे मुश्किल भी हो सकता है।
बिल्कुल सही बात है। हम्म हम्म
क्योंकि अगर आप इब्तदाई छः ओवर्स में जहाँ पर फील्डिंग की पाबंदियाँ हैं, सर्कल आपके पास है जिसको आप फील्डर्स दायरे से बाहर कम हो ज़्यादा कम होते हैं, दायरे के अंदर ज़्यादा होते हैं, तो आपके पास मौके होते हैं।
हम्म
अगर आप वहाँ पर छः ओवर्स में पचास करते हैं, ठीक है, जो कि दस से रन से कम की एवरेज है, तो बाद में फिर आप कैसे ये कह सकते हैं कि हम आसानी से बाद के ओवर्स में ज़्यादा रन बना सकें?
हम्म, हम आसानी से, बिल्कुल ऐसे। अच्छा, अभी आपने साइम अयूब का नाम लिया, मुझे एक बात याद आ गई और मैंने बड़ी मुश्किल से कंट्रोल किया, लेकिन मैंने कहा कि मैं पहले गुफ्तगू सुन लूँ, फिर मैंने सोचा कि नहीं मैं कर दूँगा।
नहीं नहीं कर लें कंट्रोल अभी।
<laughs> साइम अयूब के बारे में अक्सर गुफ्तगू की जाती है ना, नो लुक शॉट्स जो है वो देते हैं। उनकी एक पिक्चर मैं देख रही थी, बड़ी वायरल हुई हुई थी कि वो हमारे चेयरमैन पीसीबी साहब से हाथ मिला रहे हैं और देख सामने रहे हैं, तो उसमें किसी लिखा था कि साइम अयूब की खूबी में एक ये भी है कि नो लुक शेक हैंड, ये <laughs> नो लुक सलाम भी वो करते हैं।
हाँ हाँ, नो लुक सलाम।
तो मतलब ये है कि खैर मजाक तो होते रहते हैं, जैसे वर्ल्ड कप जा रहा है अब आपको पता है इस तरह की चीज़ें जो है वो सामने आती रहेंगी।
देखें ये चीज़ें चलेंगी। और जहाँ तक नो लुक शॉट का ताल्लुक है, हमने पहले भी कई मरतबा जिक्र किया है कि ये जो गैलरी के शॉट्स हैं ना, उन्होंने वैसे कल कहा है कि वो भारत के ख़िलाफ़ नहीं वर्ल्ड कप जीतना चाहते हैं।
इंटरेस्टिंग।
हर खिलाड़ी की ये ख्वाहिश होगी कि वो यकीनी तौर पर वर्ल्ड कप जीत कर आएँ।
हम्म,
मतलब ख्वाहिश करना तो कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन ये खिलाड़ियों की तो ज़िम्मेदारी भी है कि उन्होंने जीत के आना है, ठीक है।
बिल्कुल ऐसे ही है,
आप अच्छी क्रिकेट भी खेलें, आप नो लुक जितने मर्जी नो लुक की तरफ चले जाएं, हाँ आप सलाम करना चाहें, लेकिन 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 बात यह है कि नतीजा अच्छा निकलना चाहिए।
करें या देख के करें, <laughs> लुक दे के करें या लुक के बगैर करें, खेल के वापस आए और जीत के वापस आए। हाँ एग्जैक्टली।
लेकिन जब आप किसी की तरफ किसी से सलाम कर रहे हो तो फिर नो लुक नहीं होना चाहिए। फिर या तो फिर आप ऐनक पहन लेना, ऐनक तो नहीं पहनी होती उस तस्वीर में, तो फिर तो नहीं ना, फिर उनको देखना चाहिए।
<laughs> नहीं नहीं, बगैर बगैर
अगर ऐनक पहनी हो तो फिर तो बंदा कह सकता है मैं देख तो आपकी रहा चेहरा उधर था, आंखें इधर थी।
हाँ, वो मेरी नजरें लेकिन खैर
हाँ तो यहाँ तो फिर हो सकता है ना वो इसलिए ना देख रहे हों कि इसका एक और मजाक में चूंकि आपने जिक्र किया तो वो इसलिए वो तो देख रहे हो कि अगर चेयरमैन चेयरमैन की तरफ देखा उसने कहा तू आखिरी मैच है फारिग है तेरा।
<laughs> ये भी तो वहम पड़ जाता है <laughs>
हाँ, ये उसने कहा कि ना चेयरमैन की चेयरमैन साहब की तरफ देखें ना उनकी तरफ बात सुनने को मिले।
हाँ, ना कोई ऐसी आंखों से कोई मशवरा कोई बात कोई मैसेज समझ आ
ठीक है। तो ये बहरहाल उन्होंने भी जैसे आपने अभी शाहिद आफरीदी साहब का जिक्र किया है इंडिया के साथ खेलने का, तो साइम ने भी इंडिया के मैच के हवाले से बात किया कि हम सिर्फ इंडिया को नहीं हराना चाहते, वर्ल्ड कप में तमाम टीमों को हराना चाहते हैं, वर्ल्ड कप जीतना चाहते हैं।
That is that is the
best of luck है Pakistan टीम के लिए, अच्छी क्रिकेट खेलें, आयरलैंड के खिलाफ अच्छा खेलें। पंद्रह सत्रह मैचेस उनके international हो चुके हैं, उन्होंने अभी तक वो उस सलाहियत के मुताबिक बैटिंग नहीं की जिसकी तवक्को उनसे की जाती है।
तवक्को की जाती है,
अब जो है उन्होंने आयरलैंड के खिलाफ देखते हैं कितने मैचेस उनको मिलते हैं, इंग्लैंड के खिलाफ कितने मैचेस मिलते हैं, और उसके बाद अगर वो वर्ल्ड कप के लिए जाते हैं तो कितना अच्छा परफॉर्म करते हैं। नो लुक हो, परफेक्ट लुक हो, नतीजा जो है वो परफेक्ट होना चाहिए।
वो परफेक्ट होना चाहिए। बहुत खूबसूरत बात की है। अच्छा, इसी के साथ हमें रविश ने ज्वाइन किया है इंडिया से। Hello Ravish, hope you are doing well.
Hi, good afternoon. Yes, I'm fine and hoping same for you.
Yeah exactly. अच्छा, अब अभी हम लोग डिस्कस कर रहे थे कुछ देर पहले कि इंडिया Pakistan की जो लाइक जो इनके रिलेशंस हैं जो एक कंट्री के होते हैं वो क्रिकेट से काफ़ी बेहतर हो सकते हैं। तो इसी के साथ मेरे माइंड में एक और चीज़ आ रही थी कि कल हम लोग के एल राहुल की बात कर रहे थे कि जिस तरह से आ, उनके साथ एक आ, आप कह लें कि एग्रेशन का एक रवैया इख्तियार किया गया, तो उसके बाद आ, मैंने एक खबर पढ़ी कि के एल राहुल जो है वो प्रॉबेबली दो मैचेस नहीं खेल रहे हैं और कहा यह जा रहा है कि maybe he is trying to focus on his batting skills and all. उनको मेरे ख्याल से इस चीज़ की ज़रूरत नहीं है कि बैटिंग कि बैटिंग तो उनकी ठीक है, शायद वो खुद ब्रेक लेना चाह रहे हैं। आपकी तरफ से क्या रिपोर्ट है?
हम्म देखिए, खबर मैंने भी सुनी है, but I do not know कि ऑफिशियली तो ऐसा कोई स्टेटमेंट एलएसजी की तरफ से जारी नहीं किया गया है कि KL Rahul is not playing the last two matches और he is not captaining the side. ऐसा कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आया। ये खबर है, मुझे लगता है कि शायद ऐसा बीच in the middle of the tournament नहीं होगा क्योंकि उससे नेगेटिव मैसेज आएगा बहुत ज्यादा। अगर केएल राहुल रिप्लेस होंगे तो वो अगले सीजन होंगे। अगले सीजन वैसे भी मेगा ऑक्शन है, मेगा ऑक्शन में सारी टीमें अपने चार प्लेयर्स को रिटेन करती है, बाकी बाकियों को छोड़ देती है ऑप्शन के लिए। और ये कंपलसरी नहीं है कि आपको चार को ही रिटेन करना है, आप चाहो तो एक को भी ना रिटेन करो, सबको डाल दो। तो ये जरूर खबरें हैं यहाँ पे कि एलएसजी से ना तो केएल राहुल खुश है, केएल राहुल काफी ज्यादा नाराज हैं, और जिस तरीके से फैंस ने भी एक सोशल मीडिया पे भी एक कैंपेन चलाया हुआ है संजीव गोयनका के खिलाफ कि इस तरीके का बिहेवियर बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है, तो सारी चीजें जो है वो केएल राहुल की तरफ ही जा रही हैं।
हाँ।
और केएल राहुल को अब डिसीजन लेना है कि वो एलएसजी में रहेंगे या नहीं रहेंगे या एलएसजी उनको रिमूव कर देगी। बट ये जो टू मैचेस है, मुझे लगता है कि इससे फिर कंट्रोवर्सी और ज्यादा भड़क जाएगी अगर वो दो मैचेस नहीं खेले या एज ए कैप्टन वो नहीं रहे साइड के। मुझे लगता है कि अब शायद इसको स्मूथली ही जाना चाहिए। So no official words from LSG regarding KL Rahul और his captaincy right now.
चलें, होपिंग गुड। बट एक और चीज मैं देख रही थी, जैसे आपने फैंस की बात की है तो I was just watching के एक फ़ैन, नाम नहीं लेना चाहूँगी, लेकिन उनका ये कहना था कि रोहित शर्मा मुंबई इंडियंस की तरफ से जो उनके लाइक फॉर्मर कैप्टन हैं, तो उनके उनकी जो परफॉर्मेंस है वो कोई इतनी अच्छी नहीं रही है। और एक फ़ैन ने बाकायदा तौर पर ये कहा है, जो बात बहुत वायरल भी हुई है, कि रोहित शर्मा को इस्तीफ़ा ले लेना चाहिए, यानी यानी उनको रिटायरमेंट लेनी ले लेनी चाहिए। तो just because of a few matches और a few performance you can not say that to your captain I guess. तो इसके ऊपर आपके क्या रिमार्क्स हैं?
नहीं, as far as Rohit Sharma is concerned, देखिए दोनों का डिफरेंट इशू है। सबसे पहली बात क्या है, देखिए रोहित शर्मा को भी कैप्टनसी से रिमूव किया मुंबई इंडियंस ने, बहुत गलत तरीके से उनको हटाया, उनको इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई और फिर हार्दिक पांड्या को कप्तान बना दिया और देखिए उनकी टीम की क्या हालत हो गई है, वो बाहर ही हो गए प्लेऑफ के रेस से।
हाँ।
तो फ्रेंचाइज जो है वो यहाँ पे बिजनेस करने आए हैं, वो एक्चुअल में क्रिकेट जो चीज होती है उसको इतना ज्यादा नहीं समझते, वो as a business point of view से उनको लेते हैं। तो अगर मुंबई इंडियंस को ये लगा कि अब भैया रोहित शर्मा ज्यादा सब नहीं कर सकते हमारी टीम को, is already 37 years of age, उनके पास ज्यादा क्रिकेट लेफ्ट नहीं हुई है, 2021, 22, 23 यानी कि तीन सीजन से तो हमारी टीम को खिताब नहीं दिला पाए, हमें एक नया कैप्टन चाहिए, तो हार्दिक पांड्या को ले आए और उन्होंने रोहित शर्मा को हटा दिया।
हम्म
It's like a CEO, you are you are hiring and you are firing a CEO. So same with Lucknow Super Giants, वो भी उनको लगा संजीव गोयनका को और उनके इमोशंस बाहर आ गए कि मैं सत्रह करोड़ रुपए इस खिलाड़ी को दे रहा हूँ, सत्रह करोड़ रुपए में मैंने इस खिलाड़ी को खरीदा और ये रही हमारी टीम की परफॉर्मेंस दी।
हम्म हम्म
मतलब आप किसी को हायर करें अपनी कंपनी में उसको बिजनेस को उठाने के लिए और बिजनेस बिल्कुल पीछे हो जाए, तो वो एंगर था उनका।
हम्म
बट मेरा ये कहना है कि ठीक है आप एंगर करें, आप, आप एज ए ओनर आपको हक है कि आप अपनी टीम की परफॉर्मेंस पे नाराज हो।
हम्म
अगर आप पांच हजार करोड़ रुपए की टीम खरीद रहे हैं, करोड़ों रुपए खिलाड़ियों पे लगा रहे हैं, उसकी परफॉर्मेंस नहीं आती।
हम्म
बट ये बिहाइंड द क्लोज डोर्स चीजें होती है, ये पब्लिकली नहीं होती। फिर आप आम आदमी और आप में क्या फर्क रह जाएगा कॉमन फैन में, वो बेहतर तरीके से डील किया जाना चाहिए था। एक डिग्निटी भी जो प्लेयर की होती है उसको मेंटेन की जानी चाहिए थी, क्योंकि केएल राहुल इंडिया को एज ए कैप्टन भी रिप्रेजेंट कर चुके हैं। रही बात रोहित शर्मा की, तो देखिए रोहित शर्मा का कॉल वो खुद लेंगे।
हम्म
मेरे को नहीं लगता कि अगले सीजन उसको उनको मुंबई इंडियंस रिटेन करने वाली है, मुंबई इंडियंस उनको फ्री कर देगी, वो ऑक्शन में जाएंगे, उसके बाद पता लगेगा उनको कोई लेता है या नहीं लेता है।
हम्म
देखिए क्रिकेटर्स क्या सोचते हैं ये बहुत ज्यादा जरूरी है। क्रिकेटर्स का जो करियर स्पैन होता है बहुत कम होता है। अगर आप बहुत बहुत अच्छे क्रिकेटर होंगे तो आप पांच साल बहुत जबरदस्त क्रिकेट खेलेंगे, और उससे अच्छी क्रिकेट हो गए तो दस साल, और लेजेंड हो गए सचिन तेंदुलकर मुरलीधरन की तरह तो बीस साल खेलेंगे।
हम्म हम्म
तो भैया दस साल से ज्यादा क्रिकेट करियर बहुत बढ़िया क्रिकेटर होने के बावजूद भी किसका इसी दस साल में आपको पैसे कमाने हैं। यही बीस से तीस का, जो तीस से पैंतीस साल तक का जो भी आपका करियर है, पच्चीस से पैंतीस साल तक का, वही आपको पैसे कमाने हैं। ये फिल्म स्टारों की तरह नहीं है कि अमिताभ बच्चन जो है अस्सी साल में भी जो है करोड़ों की कमाई कर रहे हैं, या शाहरुख खान साठ साल के हो गए उनको भी अभी फिल्में मिलती है चार सौ पांच सौ करोड़ रुपए उनकी फिल्में कमा रही है।
हम्म हम्म
सनी देओल की फिल्में पांच सौ पचास करोड़ कमा रही साठ पैंसठ साल की उम्र में भी। क्रिकेटर नहीं भी पैंतीस साल के बाद तो लोग ही टांग खींचने लग जाते हैं एक ही मैच के बाद। तो दस साल का जो स्पैन होता है उसी में उनको मैक्सिमम पैसे कमाने ताकि उनकी बाकी की लाइफ स्मूथ चले।
हम्म
और इसके लिए हर क्रिकेटर ये हम जरूर दबाव डालते हैं कि रिटायरमेंट ले ले, ये ले ले, भाई उसके भी तो फ्यूचर प्लान है। पैंतीस साल में आप सैंतीस साल में आप प्रेशर डाल दो रोहित शर्मा के ऊपर कि भैया आप क्रिकेट छोड़ दो, उनको अगर लग रहा है कि मैं फिट हूँ, M S Dhoni fifty two years में खेल रहे हैं, बारह तेरह करोड़ रुपए ले रहे हैं ना चेन्नई सुपर किंग्स से, तो वो भी तो उनको
नहीं, लेकिन फ्यूचर प्लान्स फ्यूचर प्लान्स तो उनके हैं ना, जो जो क्रिकेट से जो लोग प्यार करते हैं उनकी होप्स तो रोहित शर्मा की परफॉर्मेंस के साथ है ना।
हम्म हाँ जी, बिल्कुल सही बात है, उनकी परफॉर्मेंस है। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि खिलाड़ी भी छोड़ना चाहता ना, खिलाड़ी को लगता है भाई ये 10-15 साल जो मेरे क्रिकेट करियर के एक दो साल और बचे इसमें ज्यादा से ज्यादा पैसे मैं कमा लूं।
हम्म
ऑब्वियसली अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रहेगी तो आपको फ्रेंचाइज क्यों रखेगी? अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रहेगी तो आपको चीज वो जो सिलेक्शन कमेटी है वो आपको क्यों सेलेक्ट करेगी? आपको तो बल्ले से जवाब देना है। जब तक आपकी परफॉर्मेंस नहीं आएगी तो ना आप आईपीएल की टीम में सेलेक्ट हो पाएंगे, ना आप इंडियन टीम में सेलेक्ट हो पाएंगे, ना आप किसी और टीम में सेलेक्ट हो पाएंगे।
बिल्कुल सही।
उसके लिए तो आपको परफॉर्मेंस ही देनी पड़ेगी।
हम्म हम्म
पर मैं ये कह रहा हूँ कि खिलाड़ियों का माइंडसेट यही रहता है कि वो खुद से रिलेक्टेंट रहते हैं एकदम रिटायरमेंट लेने के लिए या इस चीज को रियलाइज करने में कि हाँ यार मेरा टाइम चला गया।
हम्म
बहुत कम क्रिकेटर ऐसे होते हैं जो रियलाइज कर लेते हैं समय के साथ कि हाँ मेरी क्रिकेट खत्म हो गई है और रेस्पेक्ट के साथ विदा ले लेते हैं।
हम्म
बहुत कम होते हैं ऐसे खिलाड़ी जो रेस्पेक्ट के साथ you know उनका फेयरवेल होता है क्रिकेट से।
बिल्कुल सही। हम्म
अदरवाइज बाकी क्रिकेटर आपको पता है उनकी परफॉर्मेंस डाउन हो जाते हैं, टीम से बाहर कर दिए जाते हैं, साइड लाइन रहते हैं, फिर एक दो साल के बाद रियलाइज होता है अब तो कहीं का नहीं रहा, आप रिटायरमेंट ले।
ठीक है Ravish, thank you so much, see you again maybe tomorrow इंशाल्लाह। अपना ख्याल रखिएगा। हाफिज़ साहब टू यू, आप देखिए कि जिस तरह से वो कह रहे हैं कि क्रिकेटर्स का एक ख़ास टाइम होता है जिसमें वो परफॉर्म कर पाते हैं।
Thank you.
हम देखें क्या कर रहे हैं कि वो उनके उनको फैंस कह रहे हैं कि आप लोग रिटायरमेंट ले लें, और हम लोग अपने क्रिकेटर्स को, रिटायर्ड क्रिकेटर्स को वापस आने के मशवरे दे रहे हैं।
देखिए बात यह है कि
और रोहित शर्मा एक बहुत बड़ा नाम है।
अभी वर्ल्ड कप खेला इंडिया ने 2023 में और कल भी केएल राहुल के हवाले से जब बात हुई थी तो एक फ्रेंचाइज क्रिकेट में ना एक बिजनेस मॉडल है।
हाँ हाँ, उसके हालात आप कह लें कि डिफरेंट होते हैं।
आप जब इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो खिलाड़ी को ख़ुद भी सबसे पहले, मतलब एक कोई शख्स है, अगर कोई उसके अपने टीम के साथ, अपनी टीम मैनेजमेंट के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, वो दोनों कंफर्टेबल हैं, तो बाहर बैठे लोग हमें उसके ऊपर छलांगें लगाई जाएं या उनको बुरा भला कहें।
हम्म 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 हम्म
सबसे पहला काम तो केएल राहुल का, या किसी भी खिलाड़ी के साथ अगर वो ये समझता है कि उसके साथ दुरुस्त रवैया इख्तियार नहीं किया गया तो सबसे पहले तो उसने स्टैंड अप होना है।
हम्म हम्म
अगर वो हो ना और लोग जो हैं वो उसको बुरा भला कहते रहें, मतलब उसको सबसे पहले कोई भी है, ये तो केएल तो वैसे ही एक उस किरदार में है ना इस वक्त के जिनके ऊपर बात हो रही है।
हम्म हाँ बिल्कुल।
अगर कोई खिलाड़ी खुद ही नहीं कहा उसके ऊपर रिएक्ट करता, रद्द-अमल का इजहार नहीं, रद्द-अमल नहीं देता है, तो बाकी फिर तो बात ही नहीं रह जाती ना। मतलब आप एक एक शख्स को कहते जाएं कि यार उसने बड़ा बुरा कर दिया, उसने, जिसके साथ हो रहा है उसको भी तो बोलना चाहिए ना, ठीक है, वो हो सकता है वो आपस में बात ही
हम्म नहीं, लेकिन वो तो मतलब आप कह रहे हैं एक तरह से मजबूर भी हो सकते हैं ना कि शायद वो नहीं बोल रहे क्योंकि उनकी एक कमिटमेंट है उनके साथ, लेकिन जो लोग उनको सपोर्ट करते हैं।
देखें। बात यह है मजबूरी, मजबूरी फिर लोगों को बता दें कि उसके मालिक को, टीम मैनेजमेंट को बुरा भला ना कहें कि मेरी मजबूरी है, मतलब ये तो कोई उसकी दलील नहीं है।
हम्म हम्म एक्सक्यूज नहीं,
मतलब आप एक तरफ ये कहें कि चूंकि हटा दिया रोहित शर्मा जैसे कप्तान, रोहित शर्मा की ने इंडिया के लिए ज़्यादा कप्तानी की है, केएल राहुल ने कम कप्तानी की है, केएल राहुल ने इंडिया के लिए कम क्रिकेट खेली है, रोहित शर्मा ने इंडिया के लिए ज़्यादा क्रिकेट खेली है, ठीक है।
ऐसे ही है, ज़्यादा खेली है।
उसको आप हटाते हुए बिजनेस मॉडल कह दें, और जब आप के एल राहुल के साथ बात कर रहे हो तो कहें जी नहीं उसने बड़ा बुरा भला कह दिया।
और इस, हाँ।
तो ये दो मुख्तलिफ़ किस्म के तरीके हैं।
हम्म।
इसलिए आपको जब ये बात कर रहे हैं बिज़नेस मॉडल की तो फिर आपको दोनों रवैयों को एक ही साथ देखना होगा। और सबसे पहले देखिए, मुंबई इंडियंस को कप्तानी से की कप्तानी से रोहित शर्मा को हटाया।
हाँ।
रोहित शर्मा और इनके साथ क्या नाम है हार्दिक पांड्या के माबैन जो भी चीज़ें चलती रही हैं उसके ऊपर भी मीडिया में खासी बात होती रही है, लोग उसके ऊपर गुफ्तगू करते रहे हैं।
हम्म। हम्म।
फिर ये के एल राहुल वाला मामला आता है, इस पर भी लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन जब आप नुक्ता नज़र बयान कर रहे हैं तो फिर उसमें सबसे पहले जो एक फ़र्ज़ कर लें, लोगों को यह ख्याल है कि मुतासरा शख्स जो हैं वो के एल राहुल हैं, तो के एल राहुल को भी तो आना चाहिए ना सामने कि असल में उसको सबसे पहले उनको ये कहना चाहिए कि मैं नहीं खेलना चाहता मज़ीद, ये मेरे साथ आपने रवैया दुरुस्त इख्तियार नहीं किया है।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर वो वो कंफर्टेबल हैं, अभी जैसे के बता रहे थे रवीश के पता नहीं कितने करोड़ में उन्होंने उनकी खिदमात हासिल की हैं, तो अगर वो कंफर्टेबल हैं तो बस ठीक है, फिर फिर ठीक है ना, फिर तो कोई मसला नहीं है।
फिर किसी का साथ देना भी आपके लिए, बिल्कुल मैं इस बात से कहीं ना कहीं इत्तेफाक कर रही हूँ कि अगर आपको ज़ात जिसके साथ मामला हुआ है अगर उसको मसला नहीं है तो फिर कोई और कितना बोल लेगा और उससे क्या फ़र्क पड़ जाएगा।
मेरा मतलब वो दोनों अगर आपस में ठीक हैं, उनको कोई आपस में प्रॉब्लम नहीं है, तो क्या क्या उसको आप क्या, सबसे पहले तो वो कहेंगे जनाब आप गलत कर रहे हैं।
हाँ, तो फ़र्क फ़र्क नहीं पड़ेगा किसी भी बात का। तो रोहित शर्मा के बारे में जो रिमार्क्स दिए जा रहे हैं इनके बारे में आपका क्या ख्याल है?
देखें वो बड़े टॉप क्रिकेटर हैं, दुनिया के चंद बेहतरीन।
कि मुनासिब नहीं है कि आप उनको ये कह रहे हैं कि आप रिटायरमेंट ले लें?
<clears throat> देखें आप लोगों के ओपिनियन के ऊपर नहीं पाबंदी लगा सकते, हर किसी की अपनी राय है।
बिल्कुल ऐसे ही है।
आपको एक इज़्ज़त के और अखलाक के दायरे में रहते हुए अपने ख्यालात का इजहार करना चाहिए। लोग मुतालबा भी करते हैं, बाज़ औक़ात लोग मुतालबा करते हैं, बड़े बड़े खिलाड़ियों से इस किस्म के मुतालबे हुए हैं कि अब इनको क्रिकेट छोड़ देनी चाहिए, अब इनको अलग हो जाना चाहिए, अब बहुत इनका इन्होंने क्रिकेट खेल ली है, इस किस्म की चीज़ें होती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अभी जो 2024 का वर्ल्ड कप है, हो सकता है इसके बाद वो एक फॉर्मेट से अलग इख्तियार कर लें और वो अपनी तवज्जो वाइट बॉल क्रिकेट में वनडे क्रिकेट और उसके ऊपर टेस्ट मैच के ऊपर दे दें।
हम्म। हम्म।
हो सकता है कि वो थोड़ी और क्रिकेट खेल लें, लेकिन जिस तरह की क्रिकेट उन्होंने खेली है, जिस शानदार अंदाज में उन्होंने बैटिंग की है वाइट बॉल क्रिकेट में, बिलखुसूस वाइट बॉल क्रिकेट में, वो दौरे हाजिर के बहुत कामयाब क्रिकेटर्स में उनका शुमार होता है।
और आप देखें कि वर्ल्ड कप वनडे में, मतलब मेरी हाफिज़ साहब ने जितनी बात की है उससे भी मुझे इत्तेफाक है, लेकिन मैं जिस चीज़ की वजह से एडमायर करती हूँ वो ये है कि world cup one day world cup जो अभी रिसेंटली गुजरा है उसमें जिस तरह की कप्तानी उन्होंने की है, गो के वो फाइनल जीते नहीं है मगर एक भी मैच वो हारे भी नहीं है।
देखें एक एक और बात है मीरब के, जब आप वर्ल्ड कप में उनकी बैटिंग की बात करते हैं ना, तो एक जिसकी अभी हम पहले Pakistan का जिक्र कर रहे थे कि एक हिकमत अमली होती है, एक आप उसके ऊपर अमल करते हुए नज़र आते हैं कि आपने जो तैयार किया था मंसूबा, क्या उसके ऊपर अमल किया।
हाँ। बिल्कुल। हम्म।
जब आप पचास ओवर्स के वर्ल्ड कप में इस एक पहलू को पर गौर करते हैं तो आपको नज़र आएगा कि रोहित शर्मा और उनकी टीम मैनेजमेंट ने यह तय किया कि रोहित आकर पहले इब्तदाई ओवर्स में तेज़ खेलेंगे और हर हार में खेलेंगे, वो मुखालिफ टीम की बॉलिंग को उड़ाएंगे, और उन्होंने उड़ाया, हर मैच में उड़ाया, ठीक है, और उसमें वो कामयाब भी हुए।
हम्म। बिल्कुल ऐसे ही है।
लेकिन ये जो गेम अवेयरनेस है वो क्या होती है?
हम्म।
किसी एक मैच में अगर एक साइड से विकेट गिरा है और उसके बाद विराट कोहली भी आउट हो गए हैं तो रोहित शर्मा ने अपनी खेल को तब्दील किया है, फिर वो इनिंग्स को बिल्ड करने की तरफ चले गए हैं, फिर लंबी बारी लगाई है और सौ किया है, मैच भी जीतने हैं।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
सो ये ये जो चीज़ें हैं ना, उनकी गेम अवेयरनेस के एतबार से, उनके टैलेंट के एतबार से, उनकी परफॉर्मेंस के एतबार से ये बहुत शानदार है। और ये कोई नहीं है, देखें ना 2024 है, अगर वो 2024 के मिड में रिटायर नहीं होंगे तो 25 में हो जाएंगे, ठीक है।
हाँ।
लेकिन लोगों की जो राय है अगर वो इखलाक के दायरे में है, तहजीब में, हर किसी की अपनी राय है, उसको अपने ख्यालात का इजहार करना चाहिए, ठीक है।
हम्म।
खिलाड़ियों से ये मुतालबात होते हैं जी आप बस छोड़ दें, बहुत हो गया आपका।
हम्म हम्म।
खिलाड़ियों से ये भी कहा जाता है कि रिटायरमेंट वापस भी ले लें। Pakistan में हुई है ना, दो खिलाड़ियों की रिटायरमेंट वापस हुई है ना, वापस आए हैं ना, तो कहीं पर मुतालबा हो रहा है कि आप रिटायर हो जाएं और कहीं पर ये हो रहा है कि आप रिटायरमेंट वापस लें, तो ये खेल का हिस्सा है।
बिल्कुल ऐसे ही है, अभी हुआ है ना, बिल्कुल ऐसे ही। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। रिटायरमेंट वापस ले लें। ये तो बस अब खेल का हिस्सा है और आपकी अपनी एक आप कह लें कि आपका एक प्लान है, आपके क्रिकेटर क्रिकेटर्स हैं, प्लेयर्स हैं कि आप किसको कहाँ पर यूटिलाइज़ करना चाहते हैं। और अगर आपके पास इतने प्लेयर्स अच्छे मौजूद हैं कि आप अपने मेन टॉप प्लेयर्स को ये कह रहे हैं कि आप रिटायर हो जाएं, आपसे खेला नहीं जा रहा, तो भाई आपको सलाम है। फिर आपके पास वाकई शायद बहुत अच्छा प्लान है, क्योंकि हम तो अभी भी यही सोच रहे हैं कि नहीं, हमारे साथ एक्सपीरियंस्ड प्लेयर्स का होना ज़रूरी है, क्योंकि जब भी एक्सपीरियंस लैक होता है तो टीम जो है ना वो कहीं ना कहीं लड़खड़ा जाती है। मुझे हाफिज़ साहब को इजाज़त दीजिए। नाज़रीन, आज पहला मैच है, हम उम्मीद करते हैं कि Pakistan बहुत अच्छा खेले ताकि हमारा जो कॉन्फिडेंस है वो बूस्टअप हो जाए। आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।